अगर आपका रिस्ता उस मुकाम पर आप पहुचाए जहां पर आपका पार्टनर आपसे बात करना पसंद नहीं करता है पहले वह आपसे बात करने के लिए तरस्ता था लेकिन अब आप तरस्ते हो उससे बात करने के लिए और वो अवोइड कर रहा है आपको समझ नहीं आ रहा है एक आएक ऐसे कैसे चेंज आ गया और इसको पहले की तरह reverse कैसे करें ऐसा क्या करें सामने वाला व्यक्ति फिर से आपके लिए वैसे ही पागल हो जाए तो आज के वीडियो में इसी टोपिक पे बात करने वाले हैं कि सा जोटा था तो नारी था में बड़ा हुआ तो नर नारी का तो कम मोल था लेकिन नर की बड़ी कदर सही जब आप देने वालों के नाम में हर संडे सुब 8 वजे फेस्बुक पेज और यूटूब पर लाइव एनाउंस करती हूँ तो लाइव जुड़ना बिल्कुल भी ना भूले तो आप मुझसे लाइव जुड़ कर भी अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं लाइव जुड़ने के लिए फेस्बुक आईडी स्क्रीन पर सो हो रही है आप उसे फालो जरूर करें मैंने एक e-book लिकिया रिस्तो की मार्गदर्सी का प्यार वासना relationship में सब कुछ अगर आप भी अपने रिस्ते को सही तरीके से manage करना चाते हैं relationship के बारे में समझना चाते हैं तो उस e-book को purchase जरूर करें इबुक को purchase करने के लिए link आपको discussion ने नीचे मिल जाएगा अगर आप इस वीडियो को facebook page पर देख रहे हैं तो आप मुझे messenger करके भी उस link को प्राप्त कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को continue करते हो और आज का वीडियो सुरू करते हैं अगर चाते हो कि सामने वाला पहले की तरह हो जाए तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि problem कहा है पहले अगर ऐसा था तो अब ऐसा क्यों हो गया है तो देखिए आप इस तरह से भी समझ सकते हैं कि सायद सामने वाला व्यक्ति आपको पाने के लिए बहुत सारी कोशी से की वो सफल भी हो गया वो आपके साथ बहुत अच्छे तरीके से रहने लगा आप उसको सीरियस नहीं ले रहते आपने उस पे ध्यान नहीं दिया आपने उसे फोकस नहीं किया आपने उसे नॉर्मल समझ लिया था वो जितना जादा आप पे ध्यान देता था आप उसे इग्नोर करते थे आपको तो लगता था कि सामने वाला व्यक्ति आपको कभी छोड़के अब जाएगा ही नहीं कभी वो आपसे दूर होगा ही नहीं और आपने उस तरीके से प्यार उसको नहीं किया उस तरीके से ध्यान नहीं दिया जिस तरह से वो आपकी रिस्पेक्ट करता था जिस तरह से वो आपको प्यार करता था, जिस तरह से वो आपकी value करता था, सायद आपने ध्यान देने में कमी की है, और जब आप ऐसा करते हो ना, तो कोई भी व्यक्ति हो, कितना भी किसी के प्यार में पागल हो, लेकिन जब ऐसा करते करते एक दिन वो भी यह समझ जाता है, क शामने वाल वज़ती जब उसे ज्यादा प्यार करने लगता है, तो दूसरा वज़ती उसे इगनोर करने लगता है, वो निस्चिंथ हो जाता है, वो यह सोचने लगता है कि आप सामने वाला वज़ती मुझे छोड़के कभी जाएगा नहीं, लेकिन हर चीज की hद होती है हर चीज का एक अंध होता है अगर आप किसी को जादा परिशान करोगे ना तो सामने वाला बेक्ति कब तक परिशान होगा कब तक आपको बर्दास्ट करेगा एक दिन वह भी आपसे दूर हो सकता है और यह चीज आपको पता नहीं होती और साइद आपके साथ यही हो तो अपनी problem को समझ और जो गलति आपने की हैं सुधारने की K feelings करो आप धीरे धीरे उस पे ध्यान देना शुरु करो आप उसके लिए जो भी कर सकते हैं वह उसका मन आप पर पे लगना शुरु हो जाए अब जब आपको समझ में आ गया है कि आपने क्या गलती कि तो यहाँ दूसरी बात कि आपको अपने उस गलती के लिए उससे सौरी बोलना चाहिए उससे मौफी मागना चाहिए और सिप सौरी बोलने से काम नहीं चलेगा आपको अपने विहेव में अपने व्यवहार में उसे लाना पड़ेगा उसे दिखना चाहिए कि बास्तों में आ आपने गलती की है जब आप उसे सुधारने की कोशिस करोगे और जब आप बास्तों में बदलने लगोगे जब आपके अंदर बदलाओ नजर आने लगेगा तो सामने वाला खुद बखुद समझ जाएगा कि अब आप बाकई में बदल रहे हो फिर वो सायद आप से पहले जै इसा नहीं होता है कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि आप अपने पार्टनर के पीछे इतना पागल होते हो उसके साथ रहने के लिए उसे पाने के लिए उससे बात करने के लिए कि आप अपनी वेलू खो देते हो आप अपने वारे में ध्यान नहीं देते हो सिर्फ उसी के पी या वो आपके साथ time pass कर रहा होता है कुछ दिनों के बाद उसका मन कहीं और लग जाता है वो किसी और से time pass करने लगता है सकता है कि उसकी life में कोई और आ गया हो उसका मन आप से भर गया हो अगर वो time pass कर रहा होता है लेकिन गलती है आपकी तब होती है कि जब आपके साथ ऐसा सामने वाला ब्यक्ति कर रहा होता है और आप फिल उसके पीछे पढ़ जाते हो गिर गिराने लगते हो उससे कहने लगते हो कि तुम उससे दूर क्यों जा रहे हो क्यों मुझे इगनोर कर रहे हो क्या कारण है आप सेल्फ रिस्पेक्ट कम होती है और यहीं पर आपकी गलती होती है आप से अपने कारण से दूर जा रहा है जहां पर आपकी गलती नहीं है वहां किसी के सामने गिर गिराने की जरूरत नहीं है और यहीं गलती आप करते हो आपको अपने आपको बहतर बनाना है अपने आपके उपर काम करना है किसी दूसरे के पीछे भागना नहीं है अपने आपको इतना काविल बनाना है कि लोग आपको प्यार करें आपको प्यार के लिए किसी और के पीछे भागने की जरूरत नहीं है तो जो आप उसके लिए तडप रहे हो पागल हुए जा रहे हो अपनी सेल्फ वैसा ही करना होगा, अगर वो call नहीं कर रहा है तो आप भी call मत करो, अगर वो आपको ignore कर रहा है तो आप भी ignore करो, अगर वो आपकी value नहीं कर रहा है तो आप भी उसकी value मत करो, अगर वो आपको respect नहीं दे रहा है तो आप भी उसको respect मत दो, सामने वाला जैसा वेवहार आपक सामने वाला आपको इगनोर कर रहा है काम अपने उपर करना है अगर इगनोर कर रहा है तो आप इगनोर करो अगर call नहीं कर रहा है तो आप call करना बंद करो अगर वो अभी आपकी value नहीं कर रहा ना तो इसका मतलब है कि आप में अभी बदलाओं नहीं आया है जिस दिन आपका attitude ऐसा हो जाएगा जिस दिन वो समझ जाएगा कि अब आप बिलकुल बदल चुके हो जिस ब्यक्ति को वो ignore कर रहा था आपका कुछ अलग ही attitude हो चुका है आप कुछ अलग हो चुके हो अब आपको उसकी परवा नहीं होती अब कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो आपके साथ कैसा कर रहा है कैसे वेवहार कर रहा है तब जाके उसे समझ में आएगा कि बाकई में आप में changes आ रहे है जब आपके अंदर बदलाओ आ जाएगा ना तो खुद वा खुद वो आपके पास आएगा खुद वा खुद वो पहले जैसा होने लगेगा खुद ही वो आपकी value करना सुरू कर देगा तो changes अपने अंदर लाना है बहुत धन्यवाद